Hi guys, welcome to Filmy Ferry. आज हम बात करेंगे कि Esha Deol ने Amrita Rao को चांटा क्यों मारा था और हेमा मालिनी ने इस बात पे क्या रिएक्शन दिया था। bollywood में दो एक्टर्स के बीच राइवलरी होना आम सी बात है, चाहे वो कंपटीशन की वजह से हो या फिर कोई पर्सनल रीजंस हो। ऐसे ही एक फाइट जो कि बहुत अगली टर्न हुई Amrita Rao और Esha Deol के बीच में। फिल्म प्यारे मोहन के सेट पे दोनों ही लीड हीरोइंस थीं इस फिल्म की। फिल्म के सेट पे दोनों के बीच कुछ कहा सुनी हुई, जिसके बाद झगड़ा इतना बढ़ गया। अमृता ने Esha Deol को कुछ रॉन्ग एंड अब्यूजिव वर्ड्स बोले जो Esha Deol बर्दाश्त नहीं कर पाई और उन्होंने Amrita Rao को एक जोरदार झापड़ जड़ दिया। फिल्म तो फ्लॉप हो गई, लेकिन इन दोनों की फाइट को मीडिया में बहुत हाईलाइट किया गया। एक मीडिया इंटरेक्शन के दौरान Esha Deol ने बताया कि अमृता ने उनको सबके सामने गाली दी थी जो कि completely out of the line था और उन्होंने अपनी डिग्निटी एंड सेल्फ रिस्पेक्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए हीट ऑफ द मोमेंट में Amrita Rao को स्लैप किया और उन्हें इस बात का कोई पछतावा नहीं है क्योंकि Amrita Rao ये डिजर्व करती थी। ईशा ने आगे कहा, किसी ने अगर कुछ गलत किया है और हम उन्हें बातों से समझा नहीं पाते हैं तो इस बात को काटते हुए उनकी मां हेमा मालिनी ने कहा, देखिए अगर कोई गलत बातें कहते रहते हैं और समझाने के बाद भी नहीं समझते हैं तो कुछ अलग ढंग से समझाना पड़ता है। हालांकि ईशा ने इस बात को क्लियर कर दिया कि अमृता ने उनसे माफ़ी मांगी और उन्होंने उनको माफ़ भी कर दिया और आज उनके बीच में कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और ऐसी ही इंटरेस्टिंग गॉसिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।